Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Friends, आज अपन जीके की टेन थाउजेंड जो क्वेश्चन की सीरीज अपनी चल रही है उसका आज फोर्थ टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जिसका टाइटल है प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीव एवं जैव विविधता। तो ये आज का अपना टॉपिक है। अब अपन इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में काले हिरण एवं कुरजा पक्षी के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य है। टाटगढ़ रावली अभ्यारण्य, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, तालछापर अभ्यारण्य और मरु उद्यान। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, तालछापर अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जैविक पार्क की स्थापना कहाँ की गई? कुंभलगढ़, नाहरगढ़, तारागढ़ या रणथंभौर? तो इसका राइट ऑप्शन है नाहरगढ़। नेक्स्ट है, पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है केवलादेव घना अभ्यारण्य भरतपुर, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़, रावली टॉडगढ़ अजमेर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए, केवलादेव घना अभ्यारण्य भरतपुर। नेक्स्ट है, ओकलवुड फॉसिल पार्क किस उद्यान का भाग है? वन विहार, गजनेर अभ्यारण्य, माचिया सफारी पार्क या राष्ट्रीय मरु उद्यान। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स राष्ट्रीय मरु उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, doctor Salim Ali interpretation centre स्थित है मुकुंदरा हिल्स वन्यजीव अभ्यारण्य में, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में या फिर सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य में। तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन होगा बी, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान में वनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन की तरफ देखते हैं अपन। राज्य में शुष्क पतझड़ी मिश्रित वनों की अधिकता है। माउंट आबू क्षेत्र में शंकुधारी वनों की अधिकता है। राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र पर रक्षित वनों का विस्तार है या फिर राज्य में प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र देश के प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र से अधिक है। तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन होगा A, means one and third. Next question है, राज्य में किस जिले में सर्वाधिक वन पाए जाते हैं? चित्तौड़गढ़, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी, उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजहंस पक्षी जिसका वैज्ञानिक नाम फ्लेमिंगोज है, यह सर्दियों में सर्वाधिक संख्या में राज्य की किस झील में डेरा डालता है? तो देखते हैं, डीडवाना, जयसमंद झील, सांबर झील और नक्की झील। तो राइट ऑप्शन होगा सांबर झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वानिकी अनुसंधान व शिक्षा परिषद के अधीन राजस्थान में स्थापित अनुसंधान संस्थान है। कहाँ पे देखते हैं, वन अनुसंधान संस्थान, मृदा अनुसंधान संस्थान, नेक्स्ट है शुष्क वन संरक्षण संस्थान या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए, वन अनुसंधान संस्थान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस अभ्यारण्य में गणेश जी का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल स्थित है? केवलादेव घना, रणथंभौर, सरिस्का और धावाडोड़ी। तो ये फ्रेंड्स सभी को पता होगा कि जो गणेश जी का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है वो है रणथंभौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अधिक आखेट निषेध क्षेत्र वाला जिला है? जैसलमेर, पाली, जोधपुर या चूरू? तो राइट ऑप्शन होगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? राष्ट्रीय मरु उद्यान, जमवारामगढ़ अभ्यारण्य, सीता माता अभ्यारण्य, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट ऑप्शन होगा राष्ट्रीय मरु उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल वृक्षारोपण व अनुसंधान केंद्र राजस्थान में कहाँ स्थित है? श्री गंगानगर, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजान बांध किस अभ्यारण्य में स्थित है? शेरपुर, सरिस्का, रणथंभौर, घना पक्षी विहार। तो राइट ऑप्शन होगा इसका घना पक्षी विहार। नेक्स्ट है, केवलादेव घना पक्षी विहार को यूनेस्को द्वारा विश्व प्राकृतिक धरोहर की सूची में कब सम्मिलित किया गया? 1982 में, 1984 में, 1985 में या 1983 में? तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स 1985 में। नेक्स्ट है, साइबेरियन क्रेन के लिए प्रसिद्ध है ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य, केवलादेव घना पक्षी विहार, सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य या फिर सीता माता अभ्यारण्य। तो इसका राइट ऑप्शन होगा केवलादेव घना पक्षी विहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, भेड़िए, चंबल सागर अभ्यारण्य, घड़ियाल, माउंट आबू अभ्यारण्य, जंगली मुर्गे और सीता माता अभ्यारण्य, एशियाई शेर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सीता माता अभ्यारण्य, एशियाई शेर, जो कि इसका युग्म सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राज्य में सागवान के वनों का एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा है? माउंट सरिस्का, सीता माता और दर्रा। तो राइट ऑप्शन होगा सीता माता। नेक्स्ट है, वनों को काट देने से होने वाले नुकसानों में निम्न में प्रमुख है उद्योगों की कमी, चर्म रोगों में वृद्धि, जलाऊ लकड़ी की मात्रा में कमी, भूमि अपरदन। तो राइट ऑप्शन होगा भूमि अपरदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह समुदाय जो पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा धार्मिक भावना से करता आ रहा है, मीणा, गरासिया, विश्नोई या भील। तो राइट ऑप्शन होगा विश्नोई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य रूप से चिंकारों के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य है बस्सी अभ्यारण्य, शेरगढ़ अभ्यारण्य, गजनेर अभ्यारण्य या फिर नाहरगढ़ अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा इसका नाहरगढ़ अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अभ्यारण्य प्रतापगढ़ जिले में स्थित है? माउंट आबू अभ्यारण्य, ताल छापर अभ्यारण्य, सीता माता अभ्यारण्य या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड सीता माता अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खस से इत्र व शरबत बनता है, यह है एक बड़ा वृक्ष, घास की जड़, एक झाड़ी या उपयुक्त सभी। तो राइट ऑप्शन होगा घास की जड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस योजना में जोधपुर में वन अनुसंधान केंद्र की स्थापना की थी? पांचवी पंचवर्षीय योजना, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना या फिर प्रथम पंचवर्षीय योजना। तो इसका राइट ऑप्शन होगा प्रथम पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सबसे पहले किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघ बचाओ परियोजना प्रारंभ की गई? सीता माता उद्यान, सरिस्का उद्यान, केवलादेव घना पक्षी विहार, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट ऑप्शन होगा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़, दौसा, जोधपुर, कोटा। तो राइट ऑप्शन होगा कोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने कौन से वर्ष में राजस्थान जैविक विविधता नियमों को बनाया तथा राजस्थान राज्य जैव विविधता बोर्ड की स्थापना की? 2014, 2012, 2010, 2008। तो इसका राइट ऑप्शन होगा 2010। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, महुआ मुख्यतः शराब बनाने में प्रयुक्त होता है, राज्य के किन जिलों में यह वृक्ष होता है? चित्तौड़गढ़, उदयपुर, उदयपुर, डूंगरपुर, सिरोही, झालावाड़ या उपयुक्त सभी। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगिस्तान वन रोपण एवं भू संरक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर। तो राइट ऑप्शन होगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान वन एवं जैव विविधता परियोजना अप्रैल 2003 में किस देश की सहायता से आरंभ की गई थी? स्वीडन, विश्व बैंक, इंग्लैंड और जापान। तो राइट ऑप्शन होगा जापान। नेक्स्ट है, निम्न में से भेड़िए किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? चंबल सागर अभ्यारण्य, माउंट आबू अभ्यारण्य, सीता माता अभ्यारण्य या फिर कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा डी, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य का कौन सा अभ्यारण्य या उद्यान भारत के सुनहरे त्रिकोण क्षेत्र के अंतर्गत आता है? मरु राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, तालछापर अभ्यारण्य, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट ऑप्शन है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान में अर्जुन वृक्ष लगाने का उद्देश्य है इमारती लकड़ी का उत्पादन बढ़ाना, टसर रेशम तैयार करना, ईंधन की उपलब्धता बढ़ाना, कागज निर्माण करना। तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी, टसर रेशम तैयार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट आबू अभ्यारण्य सिरोही की प्रमुख विशेषता है चौसिंगा मृग, घड़ियाल, जंगली मुर्गे, काले हिरण। तो राइट ऑप्शन होगा जंगली मुर्गे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटागो क्या है? छिपकली परिवार का बड़ा जानवर, जिराफ परिवार का बड़ा जानवर या फिर मछली परिवार का बड़ा जानवर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा छिपकली परिवार का बड़ा जानवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, गुलदार किसे कहते हैं? शेर को, चींटियों को, बगेरा को या छिपकली को? तो राइट ऑप्शन है बगेरा को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वराह मिहिर के अनुसार जब केर व शमी के वृक्षों पर फूलों में असामान्य वृद्धि होती है तो उस वर्ष क्या होता है? दुर्भिक्ष, अतिवृद्धि, टिड्डी दल का आक्रमण या अत्यधिक वर्षा। तो इसका राइट ऑप्शन होगा दुर्भिक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स, थर्टी एट नंबर, एक भौगोलिक प्रदेश जहां तापमान अधिक, वर्षा कम, मिट्टी शिथिल तथा बलुई एवं जल स्तर नीचा हो तो यह तर्क संगत नहीं है कि वहां पाया जाए या पाई जाए क्या? तो देखते हैं, मरुद्भिद वनस्पति, घास के मैदान, झाड़ियों का जंगल, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो इसका राइट ऑप्शन होगा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामसागर वन विहार कहाँ है? कोटा, धौलपुर, बांसवाड़ा, कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा धौलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात वन्य जीवों के संरक्षण की आधारशिला कब रखी गई? सेवन नवंबर 1954 को, सेवन नवंबर 1955 को या फिर सेवन नवंबर 1953 को या कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सेवन नवंबर 1955 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमली मीणी का महल किस अभ्यारण्य में स्थित है? सरिस्का, फुलवारी की नाल, दर्रा अभ्यारण्य या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा इसका दर्रा अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? शेरगढ़ अभ्यारण्य बारा, सरिस्का अभ्यारण्य अलवर, बस्सी अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ या उक्त सभी सही है। तो इसका राइट ऑप्शन भी यही होगा कि उक्त सभी सही है। नेक्स्ट है, पके हुए केर को क्या कहते हैं? ढीलू, मरवा, लोलरू या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ढीलू। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कौन सा जोड़ा गलत है? घग्गर नाली, सेवण घास अलवर, संगमरमर नागौर, मलवा बाड़ बाड़मेर। तो राइट ऑप्शन होगा सेवण घास अलवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनक सागर पक्षी अभ्यारण्य दुगारी बूंदी की स्थापना कब की गई? 1971, 1988, 1967 और 1987। राइट ऑप्शन होगा इसका 1987। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी पक्षियों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? बसी अभ्यारण्य, शेरगढ़ अभ्यारण्य, गजनेर अभ्यारण्य या फिर बंद बारेठा अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा बंद बारेठा अभ्यारण्य।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा सही है? खड़ी चूरू, लिग्नाइट बारा, खसखस भरतपुर, ग्रेनाइट आंधी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा खसखस भरतपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदूषण की समस्याओं के निवारण का नियंत्रण करने के अलावा यदि कोई मार्ग है तो वह क्या है? वन लगाना या बचाना, वन्य जीवों की सुरक्षा, उद्योगों को आबादी क्षेत्र से दूर स्थापित करना, गंदे नालों को नदी में नहीं प्रवाहित करना। तो राइट ऑप्शन होगा इसका वन लगाना या बचाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरिस्का अभ्यारण्य को राष्ट्रीय पार्क का स्तर कब प्रदान किया गया? 1994 में, 1999 में, 1919 में और 1995 में, 1990 में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी, 1990 में। नेक्स्ट है, शेरगढ़ अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? अलवर, बारा, बूंदी, कोटा। तो राइट ऑप्शन होगा बारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुणों द्वारा बनवाया गया बाड़ोली का शिव मंदिर किस अभ्यारण्य में स्थित है? शेरगढ़ अभ्यारण्य, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, दर्रा अभ्यारण्य, वन विहार अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा इसका दर्रा अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासियों द्वारा उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में वनों को काटकर भूमि को किस प्रकार की कृषि के लिए योग्य बनाया जाता है? गहन कृषि, सघन कृषि, वालरा कृषि और मिश्रित कृषि। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वालरा कृषि। नेक्स्ट, राजस्थान के वन मंडलों की संख्या है आठ, दस, बारह या चौदह। तो राइट ऑप्शन होगा बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुप्त प्राय प्राणियों का नाम जिस सूची में आता है उसे कहते हैं white paper, black list, red data book या फिर ग्रीन बुक। तो राइट ऑप्शन होगा red data book. Next question है, कोटा में चंबल नदी पर स्थित वह अभ्यारण्य जो राष्ट्र का सबसे लंबा अभ्यारण्य है की स्थापना की गई। कब की गई? 1980 में, 1975 में, 1979 में और 1977 में। तो राइट ऑप्शन होगा 1979 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीतों के संरक्षण हेतु राजस्थान में राष्ट्रीय अभ्यारण्य है सीता माता व सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, सरिस्का व कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, रणथंभौर एवं सरिस्का अभ्यारण्य, रणथंभौर व दर्रा अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा रणथंभौर एवं सरिस्का अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबल, कालीसिंध, आहू और अमझर नदियां किस अभ्यारण्य से होकर प्रवाहित होती है? दर्रा, शेरगढ़ अचरोली, भैंसरोडगढ़ और बस्सी। तो राइट ऑप्शन होगा दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले में स्वीडन अंतर्राष्ट्रीय विकास अभिकरण की सहायता से वन विकास तथा वृक्षारोपण विकास अभिकरण कार्यक्रम क्रियान्वित किया गया? झालावाड़, बारा, डूंगरपुर और उदयपुर। तो राइट ऑप्शन होगा डूंगरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में ग्रामीण वन योजना शुरू की गई? 1981, 1985, 1991 और 1989। तो राइट ऑप्शन होगा 1981 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में राजस्थान में वन प्रकार की कौन सी क्रमावली सही है? तो देखते हैं ऑप्शन, शुष्क पर्णपाती, मिश्रित पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय कांटेदार, उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित। तो इसी तरीके के जो तीन ऑप्शन और हैं वो है मिश्रित पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय कांटेदार, उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित। नेक्स्ट है उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित, मिश्रित पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय कांटेदार। नेक्स्ट है उष्णकटिबंधीय कांटेदार, उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित, मिश्रित पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती। तो राइट ऑप्शन होगा इसका ए। नेक्स्ट, अजमेर जिले में कौन सा आखेट निषिद्ध क्षेत्र नहीं है? गगवाना, सौरसन, सौंखलिया या तिलोरा? तो राइट ऑप्शन होगा इसका सौरसन। नेक्स्ट, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है काले हिरण के लिए, प्रवासी पक्षियों के लिए, बाघ के लिए या मोर के लिए? तो राइट ऑप्शन होगा प्रवासी पक्षियों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर, उदयपुर या बूंदी? तो राइट ऑप्शन होगा उदयपुर। नेक्स्ट, चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य की तीन राज्यों द्वारा सम्मिलित रूप से स्थापना की गई, राजस्थान, मध्य प्रदेश व तीसरा राज्य कौन सा है? तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और गुजरात। तो राइट ऑप्शन होगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, माचिया सफारी पार्क कहाँ स्थित है? उदयपुर, जैसलमेर, जोधपुर, अजमेर। तो राइट ऑप्शन होगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता माता अभ्यारण्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो 392 वर्ग किमी, 265.85 वर्ग किमी, 492 वर्ग किमी और 422.94 वर्ग किमी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका 422.94 वर्ग किमी। नेक्स्ट, राजस्थान के वनों से प्राप्त उपजों में से जिसका उपयोग ग्रामोफोन, रिकॉर्ड, पॉलिश आदि में होता है वह है लाख, तेंदु, मोम या गोंद। तो राइट ऑप्शन होगा इसका लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्रा राष्ट्रीय अभ्यारण्य का नाम बदलकर रखा गया है मुकुंद विहार उद्यान, मुकुंद वन्य जीव अभ्यारण्य, मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य या मुकुंद सिंह अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य। नेक्स्ट, राज्य का सबसे छोटा अभ्यारण्य है सज्जनगढ़ अभ्यारण्य उदयपुर, तालछापर चूरू, जयसमंद उदयपुर, रामगढ़ अभ्यारण्य बूंदी। तो राइट ऑप्शन होगा सज्जनगढ़ अभ्यारण्य उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा आखेट निषिद्ध क्षेत्र संवत्सर कोटसर स्थित है जोधपुर, उदयपुर, बूंदी, चूरू। तो राइट ऑप्शन होगा चूरू। नेक्स्ट, वनों को सुरक्षित रखने की योजना सर्वप्रथम जोधपुर नरेश द्वारा कब बनाई गई? 1911, 1913, 1912, 1910 में। राइट ऑप्शन होगा इसका 1910 में। नेक्स्ट, अभ्यारण्यों की स्थापना वर्ष के क्रम में असुमेलित विकल्प है। दर्रा अभ्यारण्य 1955, रणथंभौर अभ्यारण्य 1960, राष्ट्रीय मरु उद्यान 1980 या उक्त सभी असुमेलित है। तो राइट ऑप्शन होगा इसका राष्ट्रीय मरु उद्यान 1980।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर का कुल क्षेत्रफल कितना है? 1900 वर्ग किमी, 1262 वर्ग किमी, 3162.50 वर्ग किमी या थर्टी थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी टू वर्ग किमी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका सी, thirty one hundred sixty two point fifty वर्ग किमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना कौन सी है? सरिस्का अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य, शेरगढ़ अभ्यारण्य या कोई नहीं? तो राइट ऑप्शन होगा इसका रणथंभौर अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भैंसो भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ की स्थापना कब की गई? नाइन फरवरी एट नाइनटीन एटी थ्री को, फिफ्टीन फरवरी या फिर एट फरवरी या फिर फाइव फरवरी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका डी, फाइव फरवरी नाइनटीन एटी थ्री को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोथिया मोचिया साइप्रस रोटेंडस नामक मुलायम घास पाई जाती है नाहरगढ़, तालछापर मरु उद्यान या फिर भैंस रोड अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा तालछापर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांस राजस्थान के किस जिले में होता है? उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उपयुक्त सभी। तो राइट ऑप्शन होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम वन नीति कब घोषित की गई? Two hundred sorry two thousand eleven, two thousand six, two thousand ten, two thousand nine में। तो राइट ऑप्शन होगा टू थाउजेंड टेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का वन क्षेत्र है एट पॉइंट थर्टी टू प्रतिशत, सेवनटीन पॉइंट सिक्सटी थ्री प्रतिशत, नाइन पॉइंट फिफ्टी सेवन प्रतिशत और सिक्स पॉइंट सिक्सटी थ्री प्रतिशत। तो राइट ऑप्शन होगा इसका सी, नाइन पॉइंट फिफ्टी सेवन प्रतिशत। नेक्स्ट, राज्य में सागवान के वनों की प्रमुखता है दक्षिणी क्षेत्रों में, मरुस्थलीय क्षेत्रों में, पूर्वी तथा मैदानी क्षेत्र में, पर्वतीय क्षेत्रों में। तो राइट ऑप्शन होगा इसका ए, दक्षिणी क्षेत्रों में। नेक्स्ट है, चित्तौड़गढ़ प्रतापगढ़ की सीमा पर स्थित किस अभ्यारण्य को उड़न गिलहरी के लिए जाना जाता है? सीता माता अभ्यारण्य, सरिस्का अभ्यारण्य, रावली टाटगढ़ अभ्यारण्य या तालछापर अभ्यारण्य। तो राइट ऑप्शन होगा इसका सीता माता अभ्यारण्य। नेक्स्ट, राज्य का ही नहीं देश का सबसे पुराना जंतुआलय जिसे सन 1876 में स्थापित किया गया था, वह स्थित है कोटा, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और रामगढ़ वेशधारी अभ्यारण्य के बीच बाघों के आवागमन को सुगम बनाने के लिए स्थापना की गई थी। कनक सागर आखेट निषिद्ध क्षेत्र, संथाल सागर आखेट निषिद्ध क्षेत्र, सोरसन आखेट निषिद्ध क्षेत्र या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, संथाल सागर आखेट निषिद्ध क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में कौन सा जंतुआलय अपनी पक्षीशाला के लिए प्रसिद्ध है? बीकानेर, जोधपुर, उदयपुर या जयपुर। तो राइट ऑप्शन होगा जोधपुर। नेक्स्ट है, कौन सा जोड़ा सुमेलित है? मरु उद्यान, जीवाव जीवावशेषों का संरक्षण, अमृता देवी कृष्णमृग पार्क, प्रवासी पक्षियों का संरक्षण, केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान, बाघ संरक्षण उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, काले हिरणों का संरक्षण। तो इसका राइट ऑप्शन होगा मरु उद्यान, जीवावशेषों का संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभ्यारण्य में ग्रेनाइट, क्वार्ट्जाइट तथा सैंडस्टोन आदि चट्टानों की भरमार है?
माचिया सफारी जोधपुर, मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़, केवलादेव रास घना पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट है, किस पेड़ में गैसीय विषपान करने की क्षमता सबसे अधिक होती है? जलेबी, पीपल, नीम या सागौन? तो राइट ऑप्शन होगा जलेबी। नेक्स्ट, राजस्थान में वनों को प्रशासनिक दृष्टि से कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? तीन, आठ, दो या पाँच? तो इसका राइट ऑप्शन होगा तीन। नेक्स्ट है, देश की बाघ परियोजनाओं के प्रशासनिक व विकास कार्यों के नियंत्रण करने हेतु गठित स्टीयरिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, मुख्य सचिव या फिर गृह मंत्री? तो इसका राइट ऑप्शन होगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट, मरु उद्यान जैसलमेर की प्रमुख विशेषता है साइबेरियन क्रेन, गोडावन, बरगद के विशाल वृक्ष, सागवान वन। तो राइट ऑप्शन होगा गोडावन। नेक्स्ट, गोडावन के संरक्षण के लिए राजस्थान सरकार द्वारा चलाया जा रहा अभियान है ऑपरेशन बस्टर्ड, जिन पुल संरक्षण अभियान, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा उपयुक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलात्मक घोंसले के लिए प्रसिद्ध पक्षी है चातक, गोडावन, बया या सारस? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी, बया। नेक्स्ट है, पश्चिमी राजस्थान में कुर्जा नाम संबंधित है कबूतर से, चील से, भ्रमणशील पक्षियों से या फिर मोर से? तो इसका राइट ऑप्शन होगा भ्रमणशील पक्षियों से। नेक्स्ट, राज्य का सर्वाधिक न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला है गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू या जोधपुर? तो राइट ऑप्शन होगा चूरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिले के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में वन क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत किस जिले में है? सिरोही, जयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़। तो इसका राइट ऑप्शन होगा प्रतापगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान है ओकलवुड वन विहार, शेरगढ़, नाहरगढ़। तो राइट ऑप्शन होगा इसका नाहरगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्षारोपण कार्यक्रम को जन कार्यक्रम बनाने के लिए राजस्थान में कौन सी योजना का शुभारंभ देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने किया था? एकलव्य योजना, रुख भायला कार्यक्रम, अंत्योदय कार्यक्रम या द्वारका परियोजना? तो राइट ऑप्शन होगा इसका रुख भायला कार्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स इसका 98 नंबर, भरतपुर में केवलादेव पक्षी विहार में जल पक्षियों के लिए एक झील बनी हुई है। इस झील में पानी किस बांध से आता है? पांचना, उर्मिला सागर, राम सागर, अजान बांध। तो राइट ऑप्शन होगा अजान बांध। नेक्स्ट है, थार के मरुस्थल में मिलने वाली उपयोगी घास है सेवण, महुआ, बांस या दूब। तो राइट ऑप्शन है सेवण। नेक्स्ट है, वेरेनिटी कुल की छिपकली कौन सी है? ओफियामोरस, यूब्लेफरिस, गुह या फिर सांडा। तो राइट ऑप्शन होगा गुहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीलोप हिरण प्रजाति का सबसे छोटा जानवर कौन सा है? बारासिंगा, घुसम, चौसिंगा या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा चौसिंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस राष्ट्रीय उद्यान को लैंड ऑफ टाइगर कहा जाता है? राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, दर्रा राष्ट्रीय उद्यान या केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान? तो राइट ऑप्शन होगा इसका फ्रेंड्स रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जंतुआलय की स्थापना से संबंधित कौन सा युग्म असत्य है? जयपुर 1876, उदयपुर 1880, जोधपुर 1936 और कोटा 1954। तो राइट ऑप्शन होगा इसका उदयपुर 1880। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मृगवन स्थित नहीं है? खेजड़ली जोधपुर, शाहपुरा जयपुर, नाहरगढ़ जयपुर, सज्जनगढ़ उदयपुर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका नाहरगढ़ जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ की औसत आयु क्या होती है? 25 वर्ष, 20 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 50 वर्ष। तो राइट ऑप्शन होगा इसका ए 25 वर्ष, 25 ईयर मीन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से चींटा खोरा के रूप में किसे जाना जाता है? कोटू, लाम, खरगोश या सीलू? तो राइट ऑप्शन है सीलू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7 नवंबर 1955 को किन क्षेत्रों को आरक्षित घोषित कर शिकार पर रोक लगाई गई? केला देवी जयसमंद, दर्रा वन विहार, घना सरिस्का या उपयुक्त सभी? तो इसका राइट ऑप्शन होगा उपयुक्त सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सा वृक्ष है जिसे धर्म ग्रंथों में शमी तथा स्थानीय भाषा में जाटे कहा जाता है? खेजड़ी, झरबेरी, बबूल या फिर केर? तो इसका राइट ऑप्शन होगा खेजड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के टाइगर मैन कैलाश सांखला को 1992 में बाघों के संरक्षण में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए किससे सम्मानित किया गया? पद्म भूषण, पद्मश्री, पद्म पद्म विभूषण, राष्ट्रपति पुरस्कार। तो इसका राइट ऑप्शन होगा पद्मश्री से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 110, घना पक्षी अभ्यारण्य किस पक्षी वैज्ञानिक के प्रयासों से संस्थापित हुआ? डॉक्टर कैलाश सांखला, डॉक्टर सालिम अली, राजेंद्र सिंह या फिर किशन सोनी? तो राइट ऑप्शन होगा इसका B, doctor Salim Ali. Next, निम्न में से कौन सा वृक्ष शुष्क मरुस्थलीय वनस्पति वर्ग का नहीं है? सांगवान, धौर, बबूल या खेजड़ा? तो राइट ऑप्शन होगा सांगवान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइथन पॉइंट किस अभ्यारण्य की विशेषता है? घना पक्षी विहार भरतपुर, सरिस्का अभ्यारण्य अलवर, मरु उद्यान जैसलमेर, जयसमंद उदयपुर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका घना पक्षी विहार भरतपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का मुख्य उद्देश्य है जैव विविधता को पुनः समृद्ध बनाना, वनों को नष्ट होने से रोकना, थार मरुस्थल के प्रसार को रोकना और मिट्टी अवक्रमण को नियंत्रित करना। तो इसका राइट ऑप्शन होगा जैव विविधता को पुनः समृद्ध बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांगवान के वन सबसे अधिक किस जिले में पाए जाते हैं? चित्तौड़गढ़, कोटा, उदयपुर या बांसवाड़ा? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बांसवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से सुमेलित युग्म नहीं है। माचिया सफारी पार्क जोधपुर, सज्जनगढ़ मृगवन उदयपुर, अशोक विहार मृगवन जयपुर, बंद बारेठा भीलवाड़ा। तो राइट ऑप्शन होगा बंद बारेठा भीलवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से वे जिले कौन से हैं जिनमें वन्य जीव संरक्षित स्थल नहीं है? पाली राजसमंद, डूंगरपुर बांसवाड़ा, राजसमंद सिरोही, उदयपुर राजसमंद। तो राइट ऑप्शन होगा डूंगरपुर बांसवाड़ा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कत्था किस वृक्ष के तने के आंतरिक भाग से प्राप्त किया जाता है? आंवला, खेर, पीपल या फिर धोकड़ा? तो राइट ऑप्शन होगा खेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थिति वाला जिला है कोटा, राजसमंद, उदयपुर या जोधपुर? तो राइट ऑप्शन होगा उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में वन वन्य पशु एवं पक्षी संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? 23 अप्रैल 1951, 24 जनवरी 1951, 27 अप्रैल 1951 या फिर 10 जनवरी 1951 को। तो राइट ऑप्शन होगा इसका ए, 23 अप्रैल 1951 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर वर्ल्ड पैराडाइज नामक पुस्तक के लेखक है Aruna Roy, sir Martin Evans, Rajendra Singh या कैलाश सांखला? तो राइट ऑप्शन होगा sir Martin Evans. Next question है, भारत का प्रथम मरु वनस्पति उद्यान जो कृष्ण मृग व चिंकारा के लिए प्रसिद्ध है, माचिया सफारी, सीता माता, ताल छापर या नाहरगढ़? तो राइट ऑप्शन होगा इसका माचिया सफारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाखम, करमोई एवं नालेश्वर नदियाँ किस अभ्यारण्य से होकर प्रवाहित होती है? सीता माता, भैंसरोडगढ़, बस्सी या फिर दर्रा? तो राइट ऑप्शन होगा सीता माता। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा अभ्यारण्य बटबट पक्षी मतलब रेत का तीतर या फिर इम्पीरियल सैंड ग्राउस के लिए विश्व प्रसिद्ध है? बस्सी अभ्यारण्य, गजनेर अभ्यारण्य, जयसमंद अभ्यारण्य या बद बोरठा अभ्यारण्य? तो राइट ऑप्शन होगा इसका गजनेर अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी घाटी के जल ग्रहण क्षेत्रों में वृक्षारोपण का कार्य किन किन नदियों पर हुआ? बाणगंगा, बनास माही, बनास माही चंबल, चंबल मा, माही साबी, बनास माही साबी। तो राइट ऑप्शन होगा बनास माही और साबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सबसे अधिक आरक्षित वन क्षेत्र वाले जिले कौन से हैं? उदयपुर सिरोही, अलवर सवाई माधोपुर, उदयपुर बांसवाड़ा, उदयपुर चित्तौड़गढ़। तो राइट ऑप्शन होगा इसका डी, उदयपुर चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माचिया सफारी पार्क जोधपुर में पाए जाते हैं पक्षी, सर्प, भालू या फिर मृग? तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका डी, मृग। आज का जो अपना टॉपिक है फ्रेंड्स यहीं पे ख़त्म करते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड बाकी के जो भी क्वेश्चन है वो अपन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। और हाँ, जाने से पहले सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपको रोज़ाना के जो वीडियोज़ हैं जीके के, पोइट्रीज़ के, वो सारे वीडियो आपको अवेलेबल हो सके। तो तब तक के लिए bye bye, see you, have a good day.